मैं भी पाकिस्तान हूँ, तू भी पाकिस्तान है। पाकिस्तान के सूबे पंजाब में एक छोटा सा शहर पीर महल। ये पीर महल सूबा पंजाब में शामिल है और ये टोबा टेक सिंह की तहसील है। पिछले दिनों पीर महल के एक स्पेशल बच्चों के स्कूल की एक वीडियो वायरल हो गई। इस वीडियो में जुल्म की इंतहा है। मतलब स्कूल तो ये माजूर बच्चों का है, जो किसी भी लिहाज से माजूर हो सकते हैं। लेकिन आप माशाअल्लाह ज़हनियत चेक करें कि माजूर बच्चों की क्लास फर्स्ट फ्लोर पर रखी गई है। इस वीडियो में देखा जा सकता है कि एक माजूर बच्ची सीढ़ियों पर बमुश्किल अपना बोझ उठा के रेंगती रेंगती अपनी क्लास की तरफ गामजन है। ये साबित करता है कि पाकिस्तान का पूरा निज़ाम ही रेंगता रेंगता माजूर हालत में इन सीढ़ियों को चढ़ रहा है। स्कूल की इंतज़ामिया को इतनी भी समझ नहीं है कि वो इन माजूर बच्चों की क्लास को पहली मंजिल यानी कि ग्राउंड फ्लोर पर रखे। यहाँ से साबित होता है कि पाकिस्तान का पूरा का पूरा निज़ाम एक बेरहम निज़ाम है, जिसमें किसी भी कमज़ोर के लिए कोई जगह नहीं है। आइए बात करते हैं कि पाकिस्तान के तालीमी निज़ाम का आखिर बनेगा क्या।
हम इस सदी की आखिरी बेवकूफ़ कौम होगी जो डेढ़ सौ साल से दूसरों का तालीमी निज़ाम अपने सर पर लाद कर एक मुनज़्ज़म कौम बनने की एक्टिंग कर रही होगी। हमारे हर इदारे की तरह हमारा तालीमी निज़ाम भी मुकम्मल तौर पर डिफ़ॉल्ट हो चुका है। अब इसमें मज़ीद ख़राब होने की रत्ती भर भी गुंजाइश बाकी नहीं। हमारे education system ने हमें नाउमीदी और नाकामी के सिवा कुछ भी नहीं दिया। आज कौम का हर दूसरा शख्स पढ़ा लिखा है, मगर हमारा मेयार दुनिया के आज भी एक सौ इक्यावन मुल्क से भी किया गुजरा है। हमने काठे अंग्रेज़ और काठे साइंसदानों का लंडा बाजार लगा दिया। हमने ऐसे साइंसदान पैदा किए हैं कि अपनी खुद की गाड़ी और घर की वायरिंग भी ठीक नहीं कर सकते। हमसे सोलह सोलह साल अंग्रेज़ी मीडियम स्कूलों की भारी भरकम फीसें देने के बावजूद अंग्रेज़ी बोलने से आरी कौम को जन्म दिया है। हमारे education system को अब दुनिया सोमालिया, श्रीलंका, नैरोबी के तालीमी निज़ाम से कंपेयर करने लगी है। अस्सी सालों में हमने सिर्फ पर्ची पास बेरोज़गार कौम पैदा की है। एक ऐसी कौम जिसका शऊरी तौर पर तालीम को नौकरी की सीढ़ी बनाना मकसद हो, उसका मौजूदा दुनिया में चंद कदम भी चलना नागुज़ीर है। बेवकूफ़ वालदैन आज भी ये समझते हैं कि हम महंगे स्कूलों में पढ़ा कर बच्चों को स्कॉलर बना रहे हैं, हम बच्चों को साइंस रखवा कर साइंसदान बनवा रहे हैं। अंग्रेज़ी बोलना ही ज़हानत का आलमी मेयार है, मगर हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। महंगे स्कूल तहजीब और अखलाक से आरी रोबोट बना रहे हैं। इन मशीनों में ना तो मुस्तकबिल शनासी है और ना ही एहसास नाम का कुछ जरासीम। हमारे तालीमी निज़ाम से निकलने वाले साइंसदान दुनिया के 160 मुल्कों के बड़े साइंसदानों की लिस्ट में भी नहीं आते। अंग्रेज़ी बोलने का ये आलम है कि हमारी लिखी गई अंग्रेज़ी की किसी भी किताब को आज भी ना ही इल्मी और ना ही आलमी शोहरत का दर्जा मिल सका है।
चले अंग्रेज़ी को एक तरफ रखें, हमने अरबी में कौन सा किला फ़तह किया है? फ़ारसी में हमारे पास इकबाल को दिखाने के सिवा कुछ भी तो नहीं। ये भी याद रहे कि इकबाल मुत्तहिदा हिंदुस्तान के मुत्तहिदा कौमी शायर थे और हम उन्हें पाकिस्तान की मलकियत समझते हैं, जबकि वो तो पाकिस्तान के क़याम से पहले ही वफ़ात पा गए थे। डिफ़ॉल्ट शुदा तालीमी निज़ाम से मुस्तफ़ीद शुदा किसी भी स्टूडेंट से पाकिस्तान का कौमी तराना मुकम्मल सुन लें, बैराज और डैम का फ़र्क पूछ लें, तीन कैश क्रॉप्स का नाम पूछ लें, पाकिस्तान का मजमूई बजट या हमारा सालाना बिजली का शॉर्टफॉल कितना है। किसी भी जवाब की तवक्को रखना यकीन करें मुश्किल ही है। चले ये तो देसी से सवाल थे, शायद बहुत सौ के सर्कल और इंटरेस्ट में ना हो, तो अपने आकाओं के बारे में कुछ पूछ लें। मसलन बरतानिया की पहली वज़ीर आज़म का नाम क्या था, अमरीका के कौमी बैंक का नाम क्या है, अमेज़न क्या है, इटली के आखिरी डिक्टेटर का नाम, क्या जर्मनी के पास एटम बम है, क्या डेनमार्क में समुंदर है, मैक्सिको का बाकी मुल्क से क्या झगड़ा है, चाइना का सबसे बड़ा ज़रिए आमदन क्या है। तो आपने खुद देखा, ये था हमारा तालीमी ढांचा। मासिवाय तालीमी गधे पैदा करने के सिवा कुछ भी नहीं है। जैसा गधे पर मेडिकल की किताबें लाद देने से वो डॉक्टर नहीं बन जाता, वैसा ही हमारे स्कूलों में ऑक्सफोर्ड की किताबें पढ़ा देने से हम काठे अंग्रेज़ से मुकम्मल अंग्रेज़ नहीं बन सकते। पहले ये तो सोच लें, ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज ने अपने तालीमी निज़ाम को बनाने और बचाने के लिए कितनी कुर्बानियाँ दी हैं। जिस मुल्क के वज़ीरों को भी दर्जन और किलो का फ़र्क मालूम ना हो, उस कौम से क्या ही उम्मीद रखी जा सकती है। आज का स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटी का मकसद सिर्फ वालिदैन की मेहनत की कमाई को जेबों से अपने अकाउंट में मुंतकिल करना है। इसी को तालीमी निज़ाम कहते हैं। और बदले में अखलाक, तहज़ीब, तालीम, इल्म, अकल, खुर्दमंदी, खुददारी, ज़हानत और दानिशमंदी से खाली आरी कौम डिफ़ॉल्ट मुल्क की झोली में फेंकना, जब हमारे निज़ाम का अमूमी रवैया ही यही होगा तो कैसे मुमकिन है कि यहाँ हर साल बेरोज़गारों की ताज़ा खेप तैयार ना हो? कैसे मुमकिन है करप्ट सियासतदान, मुजरिम अदलिया पैदा ना हो? कैसे मुमकिन है जहालत के समुंदर में एक दरिया और शामिल ना हो? अस्सी साल से इस करप्ट और बेमकसद तालीमी निज़ाम ने कुछ एक तो साइंसदान पैदा किया होता, कुछ एक तो अदबी शख्सियत को जन्म दिया होता, कोई डॉक्टर, कोई मुसव्विर, इन सबको भी चूल्हे में डालें। इन अस्सी सालों में कोई एक जनरेशन तो खुददारी की दौलत से रबरेज़ पैदा की होती, मगर नहीं, ऐसा नहीं हुआ। आम के बीज लगाकर दरख्त पर सेबों की उम्मीद लगाए रखना बेमायनी है। इस वक्त दो बातें शिद्दत से याद आ रही हैं। पहली बात तो लॉर्ड मैकाले की, जब वो हमारी तालीम याफ्ता नस्ल को कोकोनट्स के नाम से याद करता था, यानी बाहर से काले और अंदर से गोरे। और दूसरी डेढ़ सौ साल पहले कहे अल अकबर इलाहाबादी के वो शेर, हर एक को नौकरी नहीं मिलने की, हर बाग में ये कली नहीं खिलने की, कुछ पढ़ के तो सनत व ज़राअत को देख, इज्जत के लिए काफ़ी है ए दिल ये नेकी।
जितना बोझ आज स्कूल जाने वाला बच्चा अपने बैग का उठा रहा है, उससे दुगना बोझ इस बेमकसद तालीमी निज़ाम की बना पर हमारी मईशत उठा रही है और इससे तिगना बोझ दुनिया पर इस क़ित्ता अर्ज़ की पढ़े लिखे जवानों के समुंदर का है। अब सोचना ये है कि बहरुल काहिल तो जनूबी अमरीका में जाकर गिरता है, मगर बहरुल जाहिल कहाँ जाकर गिरेगा? बस अकल से पैदल कौम के तालीमी निज़ाम की टाइटैनिक को डूबता देखते जाएँ।